Hello plants lover, welcome to my YouTube channel invaluable greenery. So ये हमारे Naurang के कुछ पौधे हैं जिनको मैंने कटिंग और सीडलिंग से ग्रो किया है। आप देख सकते हैं दोनों ही पौधों पर कितनी अच्छी ग्रोथ हो रही है। इन पौधों पर फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो चुकी है। ये इस प्लांट का सेकंड फ्लावर है और इस प्लांट पे दो कलर्स लगे हुए हैं, ये रेड एंड एक येलो। इस पर आप देख सकते हैं कितनी सारी बड्स लगी हुई हैं। एंड जो दूसरा प्लांट है हमारा सीडलिंग से तैयार किया गया है, ये आप देख सकते हैं इसमें ये रेडिश कलर का फ्लावर निकल के आ रहा है और ये हाइब्रिड सीड से ग्रो किया गया है, इसकी वजह से इसकी थोड़ी हाइट कम है। बट इस प्लांट पर जो फ्लावरिंग आएगी वो इस वाले प्लांट से भी बड़ी होगी, क्योंकि इस प्लांट के जो सीड्स है वो थोड़ी अच्छी क्वालिटी के यूज़ किए गए हैं। और ये जो प्लांट की कटिंग आप मैंने लगाई थी, ये देसी प्लांट की कटिंग है, जो देसी Naurang का पौधा आता है उस पौधे की कटिंग है, जिसकी वजह से इसका फ्लावर थोड़ा छोटा है। यह दोनों गमलों के पौधों को मैंने फरवरी के लास्ट वीक में लगाया था और मेरे कुछ पौधे जो ज़मीन पर लगे हुए हैं जिनकी वीडियो आपको शो हो रही है, ये पौधे मेरे लगभग मार्च के लास्ट वीक में लगे हैं और ज़मीन पर काफ़ी अच्छी ग्रोथ मुझे देखने को मिली। मैंने ज़मीन पर भी वही सॉइल मिक्सचर यूज़ किया है जो मैंने इनके पॉटिंग मिक्स के यूज़ किया है। तो सबसे पहले इसका पॉटिंग मिक्स जान लेते हैं। मैंने इसमें रखा है fifty percent normal garden soil and fifty percent cow dung manure. आप वर्मी कंपोस्ट का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर किचन वेस्ट कंपोस्ट का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप किचन वेस्ट कंपोस्ट का यूज़ कर रहे हैं तो उसमें फंजीसाइड इस्तेमाल करना ना भूलें, क्योंकि कभी-कभी हमारी जो कंपोस्ट है वो अच्छे से प्रिपेयर नहीं हुई होती है तो उसकी वजह से हमारे पौधों पर फंगस भी लग जाता है। अगर आपके पौधे की पत्तियां बहुत ज़्यादा पीली हो रही हैं तो उसमें पोटेशियम मैग्नीशियम की कमी है, उसको पूरा करने के लिए आपको कुछ इस तरह से पोटास और ह्यूमिक एसिड का अच्छी तरह से मिक्सचर तैयार कर लेना है। एक टेबल स्पून में दोनों ही चीज़ें लेनी है, हाफ टेबल स्पून लेना है humic acid and half tablespoon लेना है पोटास। इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसको आपको अपने पौधों पर साइड साइड में देना है। कुछ इस तरह से मैं दिखाता हूँ आपको। एंड आप देख सकते हैं हमारे हाथ पर जितनी मात्रा में ह्यूमिक एसिड है उतनी ही मात्रा में इसमें पोटास भी है। तो आपको गमले में कुछ इस तरह से साइड साइड में देना है, जड़ों के पास बिल्कुल भी नहीं देना है। क्या होता है कि कभी-कभी पोटास बहुत ज़्यादा हार्ड होता है, जिसकी वजह से हमारे पौधे की जड़ें जल जाती हैं और फिर उसमें अच्छी तरह से फ्लावरिंग और ग्रोथ नहीं निकल पाती और हम जान भी नहीं पाते हमारे पौधे में कौन सा रोग लगा हुआ है जिसकी वजह से हमारे पौधों पर फ्लावरिंग और ग्रोथ नहीं आ रही है। तो इसी तरह से आपको इन्हीं दोनों गमलों पर मैं दे देता हूँ और आपको भी इसी तरह से अपने पौधों पर खाद का प्रयोग करना है। बीच में कभी भी आपको खाद का प्रयोग नहीं करना है, आपको पौधों के गमलों में किनारे किनारे पर खाद देनी है। अगर आपके पौधे पर अच्छी तरह से फ्लावरिंग नहीं हो रही है या फिर उनमें बड फॉर्मेशन अच्छी तरह से नहीं आ रही है तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं कुछ इस तरह से ये सुजला का 19 19 19 का एनपीके। आप देख सकते हैं इसमें नाइट्रोजन है, पोटास है, कैल्शियम है, इन सभी चीज़ों को आपके पौधे में जितनी भी कमी पूरी कर देगा और आपके पौधों में बहुत अच्छी ग्रोथ और फ्लावरिंग निकल कर आएगी। एंड इसका यूज़ आपको करना है 0.5 मिलीग्राम एक लीटर पानी में अच्छी तरह से डाइल्यूट करके अपने पौधों की रूट्स में देना है। स्प्रे फॉर्म में बिल्कुल भी नहीं देना है। क्या होता है कि ये बहुत ज़्यादा हार्ड होता है, जिसकी वजह से हमारी पत्तियाँ ख़राब होने लगती हैं, उन पर ब्लैक ब्लैक से स्पॉट पड़ने लगेंगे। इसकी वजह से आपको क्या करना है, केवल इसके रूट सिस्टम में इसका यूज़ करना है। अगर आपके पौधों पर बहुत दिनों से फूल ज़्यादातर लगे हुए हैं और लगे लगे उसी में सूख रहे हैं तो उन्हें क्या करना है, उन्हें कुछ इस तरह से तोड़ करके हटा देना है। अगर आप इन्हें तोड़ करके हटाएँगे नहीं तो ये क्या करते हैं, प्लांट की सारी एनर्जी को एब्जॉर्ब करते रहते हैं और जितनी भी कलियाँ हैं उनको एनर्जी नहीं मिलेगी बड़ा होने के लिए। और फिर क्या होता है कि जो पहला फ्लावर आता है वो आप कहेंगे कि बड़ा है और सारे ही जो कलियाँ खिलेंगी वो इस वाले फूल से छोटी होंगी। तो क्या करना है, जितने भी फूल सूख चुके हों, पत्तियाँ सूख जाती हैं, उन्हें गमले से फूलों को पौधों से अलग करते रहना है और इनको आप कंपोस्ट बिन में भी ऐड कर सकते हैं, इससे आपकी अच्छी खाद भी तैयार हो जाएगी। कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं हमारे पौधों की ग्रोथ बहुत ही अच्छी तरह से निकल कर आई है। और वाटरिंग के बारे में बात कर लेते हैं तो वाटरिंग आपको तभी करनी है जब आपकी जो सॉइल मिक्सचर है वो अच्छी तरह से ड्राई हो जाए। देख सकते हैं हमारी ये जो सॉइल मिक्सचर है अभी हल्की सी गीली है क्योंकि हमने इसमें मॉर्निंग के टाइम पर ही वाटरिंग करी थी। आप देख सकते हैं इतनी ज़्यादा सॉफ्ट सॉफ्ट है इसकी सॉइल मिक्सचर, इसी वजह से हमारे प्लांट की जो ग्रोथ है वो बहुत ही अच्छे से निकल कर आई है। सो लास्ट तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.